Welcome to our channel shine the world with RG. तो एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्व समाजशास्त्र का जो आपका खंड खा है उसका चैप्टर टू भारतीय लोकतंत्र की कहानियाँ। वैसे तो ये चैप्टर थ्री है, लेकिन आपका जो चैप्टर्स हैं वो जो उसका फ़र्स्ट चैप्टर है खंड खा का, वो रिड्यूस हो गया है, हट गया आपके थर्टी परसेंट सिलेबस में, इसलिए ये चैप्टर टू हो सकता है। तो आप थ्री भी समझ सकते हैं, टू भी समझ सकते हैं। तो ये जो चैप्टर है आपका भारतीय लोकतंत्र की कहानी, ये आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इससे आपके एग्जाम में बहुत ही सारे क्वेश्चन बनते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और इसमें जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके निश्चित उत्तरीय प्रश्न उत्तर होते हैं, मतलब कि वन लाइनर क्वेश्चन होते हैं जिसके आपके वन मार्क्स मिलते हैं, वो देखने वाले हैं। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, एंड तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन है वो है, भारत के संविधान की प्रस्तावना में किन बातों को सम्मिलित किया गया है। मतलब कि जो भारत का संविधान है उसकी एक प्रस्तावना है, तो उस प्रस्तावना में किन किन बातों का जो है, किन किन बातों को सम्मिलित किया गया है। तो भारत के संविधान की प्रस्तावना में संविधान के मुख्य लक्ष्य, विचारधाराओं तथा राज्य के उत्तर उत्तरदायित्वों का वर्णन किया गया है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा, भारत के संविधान को जनता का अपना संविधान क्यों कहा गया है। मतलब कि जो भारत का संविधान है, आप लोगों ने सुना होगा कि ये जनता का संविधान है, ऐसा कहा जाता है, तो ये क्यों कहा गया है। तो भारत के संविधान को जनता ने स्वयं अपनी इच्छा के से ऊपर लागू किया है। संविधान का निर्माण जनता के द्वारा निर्वाचित संविधान सभा के द्वारा हुआ है, इसलिए इसे जनता का संविधान कहा गया है। तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, जो संविधान का निर्माण है वो जनता के द्वारा जो निर्वाचित संविधान सभा थी उसके द्वारा हुआ है, इसलिए जो संविधान सभा है उसे भारतीय, भारत की जनता का संविधान कहा गया है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है, वर्तमान समय में भारत में किस प्रकार की निर्वाचन प्रणाली को अपनाया जाता है। तो वर्तमान जो भारत में सार्वभौमिक अथवा वयस्क मताधार मताधिकार पर निर्वाचन प्रणाली को अपनाया जाता है। बाकी क्या बताया जा रहा है कि जो वर्तमान में जो हमारी निर्वाचन प्रणाली होती है ये सार्वभौमिक और वयस्क मताधिकार पर आधारित होती है। मतलब कि यहाँ पे जो सामान्य जनता होती है वही वोट देती है। भारत में प्रत्येक नागरिक को जिसने अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो या फिर पूरी कर ली हो वो मतदान कर सकता है, उसे मतदान का अधिकार होता है। मतलब कि अगर जो आप एटीन ईयर्स के हैं तो आप अडल्ट माने जाते हैं और आप जो है वोटिंग कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। जो भारत का संविधान है इनकी हमें दो विशेषताओं को बताना है। तो इनकी दो विशेषता क्या हो जाएगी, इन जो इनकी निर्मित, लिखित तथा विस्तृत स्वरूप तथा अनेक स्रोतों से तैयार हुआ है। मतलब कि जो भारतीय संविधान है इसकी दो प्रमुख विशेषता ये है कि ये जो है ये एक लिखित संविधान है। ये सबसे बड़ा, मतलब कि सभी देशों में सबसे बड़ा हमारा संविधान है जो कि लिखित संविधान है, और ये विस्तृत रूप है और इसमें अनेक स्रोतों का वर्गीकृत किया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में संविधान के संशोधन करने का अधिकार किसको प्रदान किया जाता है। मतलब कि जो भारत के संविधान होता है उसमें भी कभी-कभी संशोधन किया जाता है, जैसे कि कोई नई चीज़ बढ़ानी हुई या फिर कोई पुरानी गलत चीज़ हो गई तो उसे हटाना हुआ, तो ये जो संशोधन होता है, अमेंडमेंट होता है, इसका अधिकार किसे रहता है। तो भारत में संविधान के संशोधन करने का अधिकार भारतीय संसद को प्राप्त है। बल्कि जो संसद होती है, पार्लियामेंट होती है, संसद तीन चीज़ों तीन बल्कि कारकों से मिलकर बनी होती है, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। बल्कि जो आपका लोकसभा होता है और जो राज्यसभा होता है और जो राष्ट्रपति होते हैं, इन तीनों से मिलकर हमारी संसद बनी होती है। और जो संसद होती है, इसी को जो हमारा संविधान का जो भी संशोधन होता है, अमेंडमेंट करने का अधिकार होता है। परंतु संविधान में के कुछ अनुच्छेदों में संशोधन करने के लिए राज्य के विधानमंडलों का भी स्वीकृति की आवश्यकता होती है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है हमारा, उन दो तत्वों की विवेचना कीजिए जो भारत के पंथ निरपेक्षवाद से बाधा बाधा पहुंचाते हैं। मतलब जो पंथ निरपेक्षवाद को बाधा पहुंचाते हैं, उन दो तत्वों का हमें उल्लेख करना है। तो सांप्रदायिकता और सांप्रदायिक दलों की बढ़ती हुई शक्ति पंथ निरपेक्षता के विकास में अनेक बाधाएँ उपस्थित कर रही हैं। उसके बाद है आपातकालीन की स्थिति में संघीय व्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा। जो आपातकालीन होता है, आपात कब लगता है? जब जैसे कि कोई आक्रमण वगैरह हो जाता है, बाह्य आक्रमण हो जाता है या ये सब हो जाता है, तो जो आपातकालीन लग जाता है तो उसके अंतर्गत जो संसदीय व्यवस्था होती है उसमें क्या प्रभाव पड़ता है, हमको ये बताना है। तो आपातकालीन स्थिति में संघात्मक स्थिति एकात्मक में परिवर्तन हो जाती है, राज्य के विधानमंडलों की शक्तियाँ संसद के हाथों में आ जाती हैं। तो क्या होता है, जब आपातकालीन स्थिति होती है तो यहाँ पे जो संघात्मक स्थिति होती है तो वो एकात्मक में परिवर्तित हो जाती है और राज्य के जो विधानमंडलों की शक्तियाँ होती हैं वो सारी की सारी संसद के हाथों में आ जाती हैं तथा केंद्र की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार राज्यों की कार्यपालिका पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद जो क्वेश्चन है हमारा वो है, हमें इस बात का गर्व है कि हमारा संविधान विश्व का सबसे विशाल काय संविधान है। यह कथन किसका है? मैंने अभी बताया था जो हमारा संविधान है वो विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान है अपने भारत देश का। तो ये कथन किसने कहा था? तो यह कथन एच बी कामत का है, ठीक है, उन्होंने कहा था। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद जो क्वेश्चन है हमारा वो है, राजनीतिक दल की एक मान्य परिभाषा लिखिए। मतलब कि जो राजनीतिक दल होते हैं उनसे क्या अभिप्राय है, राजनीतिक दल को हम लोग कैसे व्यक्त कर सकते हैं, ये हमें बताना है। तो गैटिल के अनुसार, गैटिल जो एक वो है विद्वान है, उनके अनुसार राजनीतिक दल पूर्ण अथवा अपूर्ण रूप से संगठित उन नागरिकों का समूह होता है जो एक राजनीतिक संस्था की भांति कार्य करते हैं तथा जिनका उद्देश्य अपने मताधिकार के प्रयोग के द्वारा सरकार पर नियंत्रण रखना तथा अपनी सामान्य नीति का संपादन करना होता है। तो राजनीतिक दल से क्या अभिप्राय है? एक ऐसा दल या फिर एक ऐसा पूर्ण दल या फिर अपूर्ण संगठित ऐसे नागरिकों का संगठन जो कि राजनीतिक संस्था का कार्य करते हैं, राजनीतिक संस्था के रूप में रह के कार्य करते हैं, जिनका उद्देश्य क्या होता है, मताधिकार के प्रयोग के द्वारा सरकार पर नियंत्रण रखना होता है और ये अपनी नीति का संपादन करते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है हमारा, राजनीतिक दलों के किन्हीं दो तत्वों का उल्लेख कीजिए। तो कौन से हैं? संगठन तथा मूलभूत सिद्धांत की एकता। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन हमारा, राजनीतिक दलों के दो आधारों का उल्लेख कीजिए। तो दो आधार है, नेतृत्व और विचारधारा। उसके बाद इसी का एक और क्वेश्चन बन जाता है, राजनीतिक दलों के दो प्रमुख कार्यों का उल्लेख कीजिए। तो राजनीतिक दल के कार्य क्या होता है? लोकमत का निर्माण करना, सार्वजनिक नीतियों का निर्धारण करना।
उसके बाद क्वेश्चन है हमारा, शासन का चतुर्थ अंग में से किसको संबोधित किया जाता है? मतलब जो शासन का चतुर्थ अर्थ है, अंग है, उसे किसे संबोधित? तो जो राजनीतिक दल होते हैं उन्हें ही शासन का चतुर्थ अंग कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन है, राजनीतिक दलों के निर्माण में कौन सा तत्व सहायक नहीं है? तो गैर संवैधानिक उपाय राजनीतिक दलों में सहायक नहीं होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है, दबाव समूह के किन्हीं दो लक्षणों का उल्लेख कीजिए। तो अपने उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए नीति निर्माताओं को प्रभावित करना तथा अपना अलग राजनीतिक संगठन न बनाना दबाव समूह के दो लक्षण होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है, दबाव समूह के एक विशिष्ट महत्व पर प्रकाश डालिए। तो राष्ट्र जनतांत्रिक प्रक्रिया की अभिव्यक्ति के लिए दबाव समूह को महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जो जनतांत्रिक प्रक्रिया होती है उसकी अभिव्यक्ति में जो है दबाव समूह की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उसके बाद जो क्वेश्चन है आगे बढ़ते हैं, दबाव समूह के कार्य करने के दो तरीकों का उल्लेख कीजिए। तो संसद की लॉबियों में सक्रिय रहना तथा गोष्ठियाँ आयोजित करना दबाव समूह के दो प्रमुख कार्य होते हैं। उसके बाद क्वेश्चन है, दबाव समूह के दो रूपों का उल्लेख कीजिए। तो सामुदायिक दबाव समूह तथा संघात्मक दबाव समूह, दो रूप कौन से हैं? सामुदायिक सब दबाव समूह और संघात्मक दबाव समूह। ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिए। अगर जो आप मेरी वीडियोस देख लेते हैं क्वेश्चन आंसर की, तो आपके सारे के सारे क्वेश्चन कवर हो जाते हैं, क्योंकि मैं एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ती हूँ जो कि आपके एग्जाम में पूछा जा सकता हो, चाहे वो इंपॉर्टेंट हो चाहे वो इंपॉर्टेंट ना हो, ताकि आपकी अगर जो एक बार भी नज़र पड़ जाती है तो अगर जो आपका वो क्वेश्चन आता है तो अगर जो आप थोड़ा सा भी अच्छे से पढ़ते हैं तो आप उसे ज़रूर कर लेंगे। इसीलिए आप सभी के सभी क्वेश्चन देखिए जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है, दबाव समूह के एक निर्धारक तत्व का उल्लेख कीजिए। तो शासन व्यवस्था का स्वरूप दबाव समूह का निर्धारक तत्व होता है। उसके बाद आधुनिक समय में दबाव तथा हित समूह को कैसा माना जाता है? तो आधुनिक समय में दबाव तथा हित समूहों को लोकतंत्र का पक्षपोषक तथा सहयोगी माना जाता है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है, कौन राजनीतिक प्रक्रिया को अपने हितों के अनुकूल बनाने का प्रयत्न करता है? तो जो दबाव समूह होते हैं यही जो राजनीतिक प्रक्रिया को अपने हितों के अनुकूल बनाने का प्रयास करते हैं। हित समूह की प्रकृति कैसी होती है? तो इनकी जो प्रकृति होती है वो अराजनीतिक होती है। उसके बाद क्वेश्चन है, किसे अज्ञात साम्राज्य के रूप में संबोधित किया जाता है? तो जो दबाव समूह होते हैं इन्हें ही अज्ञात साम्राज्य के रूप में भी संबोधित किया जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन आपके एमसीक्यू में भी बन सकते हैं कि अज्ञात साम्राज्य के रूप में किसे संबोधित किया जाता है। आपके ऑप्शन दिए गए होंगे तो आपका जो सही ऑप्शन होगा आपको वो टिक करना होगा। तो इसीलिए सभी बहुत इंपॉर्टेंट है। दबाव समूह का संबंध किससे होता है? तो इनका जो संबंध होता है ये विशिष्ट मामलों से होता है। दबाव समूह की सदस्यता किस प्रकार की होती है? तो इनकी जो सदस्यता होती है वो ऐच्छिक सदस्यता होती है। याद रखिएगा कि जो दबाव समूह की सदस्यता होती है वो कैसी होती है? ऐच्छिक होती है। लक्ष्यों के आधार पर दबाव समूह को क्या कहा जाता है? तो लक्ष्यों के आधार पर दबाव समूह को लोकार्थी तथा स्वार्थी कहा जाता है। आमंड ने दबाव समूह को कितनी श्रेणियों में बांटा है? तो जो आमंड है इन्होंने दबाव समूह को चार श्रेणियों में विभाजित करा है। उसके बाद देखते हैं भारत में संघात्मक दबाव समूह का उदाहरण कौन सा है? तो जो सिंडिकेट भारत में जो है संघात्मक दबाव समूह का उदाहरण है। देश से कौन से देश से दबाव समूह को शंका की दृष्टि से देखा जाता है? तो जो ब्रिटेन है वहाँ पे दबाव समूह को शंका की दृष्टि से देखा जाता है। सेना कौन से देश में एक महत्वपूर्ण दबाव समूह है? तो विकासशील देशों में सेना एक जो है महत्वपूर्ण दबाव समूह का भूमिका निभाती है। जो सेना होती है, जैसे विकासशील देश कौन से है? अपना भारत जो है एक विकासशील देश है, ये विकास के मार्ग पर अक्सर है। तो यहाँ पे जो सेना होती है वो एक दबाव समूह के रूप में कार्य करती है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है हमारा आ, किस विचारक का यह कथन है कि आधुनिक राज्यों में स्थिति समूह बन, बनाम राज्य की होती जा रही है? तो यह कथन वॉकर का है, ठीक है। लोकतांत्रिक शासन दलीय शासन का ही दूसरा नाम है, बल्कि जो लोकतांत्रिक शासन है ये दलीय शासन का ही दूसरा नाम है। ये कथन किसका है, किसने कहा है? तो जो ये प्रो मुनरो है उन्होंने ये बताया है कि जो लोकतांत्रिक शासन है वो दलीय शासन का ही दूसरा नाम है। आगे बढ़ते हैं, अब्राहम लिंकन के द्वारा दी गई लोकतंत्र की परिभाषा लिखें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसे बहुत अच्छे से लर्न करिएगा। तो जो अब्राहम लिंकन है उन्होंने लोकतंत्र की क्या परिभाषा दी है? लोकतंत्र वह शासन है जिसमें ज-, शासन जनता का, जनता के लिए तथा जनता के द्वारा होता है, ठीक है। बहुत ईजी है, बहुत अच्छे से आप लर्न कर लीजिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है कि लोकतंत्र वह शासन है जिसमें जनशासन जो है वो जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा ही होता है। ये किसने कहा है? अब्राहम लिंकन ने कहा है। आगे बढ़ते हैं, लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के किन्हीं दो गुणों का उल्लेख कीजिए। तो नागरिकों को शासन के कार्यों में भाग लेने की स्वतंत्रता। बाकी लोकतांत्रिक शासन प्रणाली क्या है? यहाँ पे जो नागरिक होते हैं इनको भी समान अधिकार दिया जाता है। कोई भी नागरिक जो कि 18 साल से बड़ा है वो वोट दे सकता है और चुनाव भी लड़ सकता है अगर जो वो वहाँ पे चुनाव लड़ने के योग्य है तो। शासन को जनता की इच्छाओं के अनुसार संचालित करना लोकतांत्रिक शासन प्रणाली के दो गुण हैं। उसके बाद है लोकतंत्र को शासन का विकृत रूप मानने वाला विचारक कौन है? तो जो लोकतंत्र को शासन का विकृत रूप कौन मानता था? तो जो प्लेटो थे हमारे, ये लोकतंत्र को शासन का विकृत रूप मानते थे। लोकतंत्र के स्वीकृत सिद्धांत कितने हैं? तो ये जो सिद्धांत है ये हमारे पांच हैं। आधुनिक लोकतंत्र का विकास किस स्थान से प्रारंभ हुआ? तो आधुनिक लोकतंत्र का जो विकास था वो यूरोप से प्रारंभ हुआ था। आगे बढ़ते हैं, किस यूरोपियन क्रांति ने लोकतंत्र के सिद्धांत को बल प्रदान किया था? तो जो फ्रांसीसी यूरोपियन क्रांति थे उन, उनके द्वारा जो लोकतांत्रिक सिद्धांत है उसको बल मिला था। लोकतंत्र कितने प्रकार के होते हैं? तो लोकतंत्र जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, मूलतः प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। आगे देखते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में अंतर क्या होता है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। तो जिस पद्धति में राज्य की इच्छा का निर्माण और उसकी अभिव्यक्ति जनता के स्थान पर उसके प्रतिनिधित्व करते हैं उसे प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं। मतलब कि जिस पद्धति में जो राज्य की इच्छा का निर्माण और उसकी अभिव्यक्ति जनता के स्थान पर उसके प्रतिनिधित्व करते हैं, मतलब कि जनता के जो प्रतिनिधित्व होते हैं जिन्हें जनता स्वयं चुनती है वह प्रत्यक्ष लोकतंत्र होते हैं, जबकि प्रत्यक्ष लोकतंत्र में शासन में जनता स्वयं भाग लेती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, संपूर्ण जनसंख्या को प्रशासन में प्रत्यक्ष रूप से संबद्ध करने की कौन सी दो विधियां हैं? तो जनमत संग्रह तथा आरंभ ऐसी दो विधियां हैं।
आगे बढ़ते हैं। लोकतंत्र नैतिक दृष्टि से अनुचित है, व्यवहारिक दृष्टि से अक्षम होता है और राजनीतिक दृष्टि से असंभव है। यह कथन किसका है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि लोकतंत्र नैतिक दृष्टि से अनुचित होता है, व्यवहारिक दृष्टि से अक्षम होता है और राजनीतिक दृष्टि से असंभव होता है। ये किसने कहा है? ये पैरेटो ने कहा है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस देश को लोकतंत्र के घर की संज्ञा दी जाती है? लोकतंत्र के घर को किस देश को कहा जाता है? तो स्विट्जरलैंड है, इसे लोकतंत्र का घर कहा जाता है। मॉडर्न डेमोक्रेसी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है कि मॉडर्न डेमोक्रेसी किसने लिखा है। तो जो ये ये ग्रंथ है, ये लिखा है लॉर्ड ब्राइक्स ने। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद क्वेश्चन है हमारा, दल विहीन लोकतंत्र का विचार किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? तो ये जो विचार है ये जयप्रकाश नारायण के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। आगे बढ़ते हैं, पंचायती राज व्यवस्था के संबंध में पंडित जवाहरलाल नेहरू का क्या दृष्टिकोण था? जो पंचायती राज व्यवस्था होती है इसके परिप्रेक्ष्य में जो जवाहरलाल नेहरू है इन्होंने क्या कहा था, उनका क्या दृष्टिकोण था, ये हमें बताना है। तो पंचायती राज के संबंध में पंडित नेहरू ने कहा कि इनकी स्थापना गाँवों में की जा रही है तथा इसके द्वारा ग्रामीण जनों को अपने मामलों का प्रशासन तथा अपने क्षेत्र का विकास स्वयं करने का अधिकार होगा। इसके द्वारा ग्रामीण जन अपने गाँव को उन्नत तथा आत्मनिर्भर बना सकेंगे। तो उन्होंने क्या कहा, पंचायती राज व्यवस्था के कारण जो गाँव है, जो ग्रामीण क्षेत्र है, वहाँ पे जो शासन की प्रक्रिया होगी वो उनके स्वयं के हाथों में होगी। वहाँ का एक मुखिया बनाया जाएगा जो कि उसका विकास करेगा, उस गाँव अपने क्षेत्र का विकास करने के लिए प्रयास करेगा। वहाँ का जो भी प्रशासन है, जो भी वहाँ के मामले वगैरह आते हैं, जो भी वहाँ पे मतलब कि बुराइयाँ होते होती हैं, बुराइयाँ व्याप्त हैं, उनको हटाने का प्रयास करेगा। तो ये किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो उत्तर प्रदेश पंचायती राज अधिनियम है ये उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में पारित हुआ था, जिस वर्ष हमारा देश आज़ाद हुआ था। ग्राम सभा की कार्यकारिणी को क्या कहा जाता है? तो ग्राम सभा की कार्यकारिणी को ग्राम पंचायत कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, उत्तर प्रदेश में स्थानीय ग्रामीण स्वशासन की निम्नतम इकाई कौन सी है? तो इसकी न्यूनतम इकाई कौन सी है आप सभी को पता होगा, पंचायत। पंचायत ही हमारी ग्रामीण स्वशासन की न्यूनतम इकाई कहलाती है। आगे बढ़ते हैं, ग्राम पंचायत के प्रधान का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? ये तो आप लोगों को पता ही होगा, बहुत ईजी है, पाँच वर्ष के लिए होता है और हर पाँच वर्ष में अलग अलग वोटिंग होती है, फिर से नया हमारा प्रधान बनता है। ग्राम सभा की वर्ष में कितनी बैठक होती है? तो जो ग्राम सभा होती है इसकी वर्ष में दो बैठकें होती हैं। गाँव में कर लगाने का अधिकार किसे दिया जाता है? तो गाँव में कर लगाने का अधिकार ग्राम सभा को दिया गया है। ग्राम सभा के अधिकारी को क्या कहते हैं? जो ग्राम सभा का अधिकारी होता है उसे प्रधान कहा जाता है। गाँव का प्रधान होने के लिए कितने वर्ष आयु होनी चाहिए? तो 21 वर्ष होनी चाहिए। आप लोगों को याद रखना है कि अगर जो आपको किसी गाँव का प्रधान बनना है तो आपको सबसे पहले 21 ईयर्स का होना पड़ेगा, तभी आप किसी गाँव के प्रधान के लिए चुनाव लड़ सकते हैं। आगे देखते हैं, ग्राम सभा के सदस्य पद हेतु निम्नतम आयु क्या होनी चाहिए? तो उसके सदस्य बनने के लिए आपकी निम्नतम आयु होनी चाहिए अठारह वर्ष।
अब ग्राम पंचायतों में महिलाओं के लिए कितने स्थान हैं? तो उनके लिए एक तिहाई मतलब कि थर्टी थ्री परसेंट स्थान आरक्षित किए गए हैं। ग्राम पंचायतों में चुनाव की व्यवस्था कौन कराता है? तो जो ग्राम पंचायत होती है, यहाँ पे चुनाव की व्यवस्था राज्य चुनाव आयोग करता है। तो I hope आप लोगों के सारे को सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। हम लोगों ने इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चंस देखे हैं जो कि आपके लिए बन सकते हैं और इससे बाहर आपका निश्चित उत्तरी का एक भी क्वेश्चन नहीं जा सकता है। यहाँ पे हम लोगों ने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए हैं जो भी आपके एग्जाम में बन सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर जो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ से लाइक करिएगा और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। अगर जो आप लोग कमेंट करते हैं तभी मुझे पता चलता है कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो रही है या नहीं, या जो भी आपका डाउट हो वो भी आप पूछ सकते हैं। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और अगर जो पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा।